यदि हम अपने साथ होने वाले या अपने से होने वाले गलत कामों का दोश, समय या भगवान या भाग्य को देते हैं, तो हमें अपने साथ या अपने से होने वाले अच्छे कर्मों को भी प्रभू को ही समर्पित कर देना चाहिए। दूद तो निकालने चाहता था लेकिन गाय की सेवा नहीं करता था और गाय धीरे धीरे बीमार होने लगी बहुत कमजोर हो गई तब भी गाय की प्टाई भी कर दिया करता था और केवल दूद निकालने कर उसे पीने के लिए मिल जाए इस बात पर ध्यान रखते हुए और ग पंडिजी को डर लगा कि मेरे उपर गव हत्या का पाप न लग जाए तो वो गाय को छोड़कर और गाय की गले से उसकी रस्ती और डंडा निकालकर चल दिये उनके पास कुछ नहीं था सिर्फ एक गाय थी अब पंडिजी चल दिये जंगल में चले जा रहे थे और बार बा भगवान स्वयम एक सादू का बेश बनाकर एक दंडि स्वामी के रूप में जंगल के अंदर उस पंडित के सामने आ गए और बोले पंडित जी क्यों रो रहे हो क्या हो गया पंडित फिर बोला कि ऐसे ऐसे हुआ उसने पूरी कहाने बताई और गाय मर गई मेरी मैं इसको स लाकात होती है हम उनसे मिलते ही रहते हैं जो तुमसे गलती हुई उसके दंड स्वरूप केवल ये अपनी रसी और एक दंडा लकडी जो तुमने पकड़ी है ये देदो हम भगवान से कह देंगे तुमारे उपर कोई पाप का बोज नहीं रहेगा तुम उस भार से मुक्त ह हो जाओगे क्योंकि तुमारा विश्वास है कि जो करता है भगवान करता है क्योंकि पंडित ने तीन बार उनको बोला दंडी स्वामी को कि जो करता है भगवान करता है और भगवान उनको विश्वास हुआ था उन्होंने क्या दिया और पंडित ने तुरंत वो रस्ती और दंडी उस दंडी स्वामी को दे दी और अपने रास्ते ऐसा सोच कर कि मेरे सिर से पाप का बोज उतर गया और चले गए दूसरे गाओं में शहर में पहुँचे वहां कुछ लोगों से मिले और धीरे धीरे उनकी ज्यान की चर्चा होने लगी और पंडित जी की पंडिताई च लोग पंडित जी के पास खूब दान तक्षिना देने लगी पंडित जी के भंडारे भरने लगे अच्छा घर बन गया पंडित जी ने सोचा कि इतना समय हो गया मैं एक यग्य कराता हूं पंडित जी ने बहुत पड़ा यग्य कराया आयूजन किया उसका भंडारा चल रह था और बहुत आसपास की गावों के लोग ब्रहमन साहुकार सभी उस यग्य में आई थे अब भगवान फिर उसी दंडि स्वामी का वेश बना कर दुबारा उस यग्य के अंदर आकर जहां साधू बैठे थे वहां बैठने लगे और जब भुजन का समय आया वो पंडित के प रहा हूं भगवान ने फिर पूछा पंडित ये यग्य कौन करा रहा है अनुस्ठान कौन करा रहा है पंडित फिर बोले अभी तो बताया समझ नहीं हा रही कि आपको यग्य में करा रहा हूं आप भॉजन लो ने पंडित ये लो अपनी डंडी और ये लो अपनी रसी यदि ये यग्य तुम करा रहे हो तो गाए भी तू नहीं मारी थी दोस्तो ऐसा बता कर जब वो विद्वान ब्रहामण ने मुझे एक कथा सुनाई थी कहना वो चाहते थे मैं समझ गया तुरंत कि या तो हम सब कुछ भगवान को अरपना करते चलें अपने सुकर्म भी तो गलतियां भी भगवान हमारी ख्षमा कर देंगे उनका दोश भी हमें नहीं लगेगा लेकिन ऐसा नहीं कि जो अच्छा हो वो हमारा और जो खराब हो गया वो काल ही कर्म ही इश्वर ही मिध्या दोश लगाए जैस याराम